Places of worship act यानी पूजा स्थल अधिनियम 1991 के प्रावधानों को चुनौती देने वाली याचिका पर आज देश की सर्वोच्च अदालत में एक अहम सुनवाई हुई। बता दें कि केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने इन याचिकाओं पर जवाब देने के लिए अदालत से समय मांगा था और कोर्ट ने आज सुनवाई में केंद्र सरकार को जवाब के लिए समय प्रदान कर दिया है। अब इस मामले की सुनवाई अगले साल यानी 2023 जनवरी में की जाएगी। बता दें कि इस अधिनियम के खिलाफ याचिका देने वालों में से एक बीजेपी नेता सुब्रमण्यम स्वामी की ओर से ये कहा गया है कि उन्होंने पूरे अधिनियम को चुनौती नहीं दी है, बल्कि केवल दो मंदिरों को इसके दायरे से बाहर रखने की मांग की है, इसलिए उनकी याचिका पर अलग से सुनवाई की जाए। वहीं इसी केस से संबंधित एक दूसरे मामले में Supreme Court ने बीते शुक्रवार को बड़ा फैसला सुनाते हुए वाराणसी के ज्ञानवापी श्रृंगार गौरी परिसर में जिस स्थान पर कथित शिवलिंग मिलने की बात की गई है, उस क्षेत्र की सुरक्षा को अगले आदेश तक बढ़ा दिया गया है। बता दें कि Supreme Court ने 17 मई को एक अंतरिम आदेश पारित किया था, जिसमें वाराणसी के जिलाधिकारी को ज्ञानवापी श्रृंगार गौरी परिसर के अंदर उस क्षेत्र की सुरक्षा सुनिश्चित करने का निर्देश दिया गया था, जहां सर्वेक्षण में शिवलिंग मिलने की बात की गई थी। इसी तरह की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए punjabkesari.com के साथ।